तो hello student, welcome back to my channel Samrat academy. तो दोस्तों मेरा नाम आकाश और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के very very most important question samajik vigyan के, ठीक है, जो कि आपके 2022 बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। उन सारे प्रश्नों के हम लोग आज प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। साथ ही साथ आपको आंसर बताते चलना है कि आपको कितना आंसर आप सही कर पा रहे हैं, कितना गलत कर पा रहे हैं, ठीक है। हम लोग इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी और सब्जेक्टिव क्वेश्चन दोनों डिस्कस करने वाले हैं। जैसे पहला क्वेश्चन नंबर पहला यहाँ पे, जैसा कि देख पा रहे हैं आप अपनी स्क्रीन पे, क्वेश्चन हमसे ये पूछ रहा है कि कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है। जो कपास की खेती होता है उसके लिए कौन सी इन चारों में से मृदा उपयुक्त है? काली मृदा, लाल मृदा की जलोढ़ मृदा की लेटराइट मृदा। चार मृदा दिया हुआ है, चारों मृदा में से आपको बताना है कि कौन कपास की खेती के लिए उपयुक्त मृदा है, ठीक है। जल्दी से आप अपना ऑप्शन चूज करके बताइए कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है। इन चारों ऑप्शनों में से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो जल्दी से आप लोग आंसर बताइए कि कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त होगी। तो मैं बता देता हूँ आप लोगों का आंसर काली मृदा। अगर आपने काली मृदा लगाया तो बिल्कुल आपका आंसर हंड्रेड परसेंट क्या है, सही है, ठीक है। कपास की खेती के लिए कौन सी मृदा, काली मृदा। चलिए क्वेश्चन नंबर दूसरे की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि निम्न में से कौन अजैवीय संसाधन है। इन चार ऑप्शन दिए हुए हैं, चार ऑप्शन में से बताना है कौन अजैवीय संसाधन है। अजैवीय संसाधन चट्टाने, पशु की पौधे की मछलियाँ, ठीक है। इन चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन अजैवीय संसाधन होते हैं, ठीक है। तो जल्दी से आप लोग अपना आंसर चूज कर लीजिए और मैं इसका आंसर बता रहा हूँ, आप लोग आंसर मिला के फिर आप देख सकते हैं कि आपका सही या गलत है। तो निम्न में से कौन अजैवीय संसाधन है, तो आपका आंसर हो जाएगा ए। आंसर क्या हो जाएगा, ए, चट्टाने। जो चट्टाने होता है वो अजैवीय संसाधन है, ठीक है। क्या है, अजैवीय संसाधन है। क्वेश्चन नंबर दूसरा यहाँ पे कंप्लीट हो गया। इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर तीसरे की तरफ। और क्वेश्चन नंबर तीसरा बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। अब क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या बोल रहा है यहाँ पे, ध्यान से सुनिएगा कि इटली का एकीकरण किसके नेतृत्व में किया गया। इटली का जो एकीकरण हुआ वो किसके नेतृत्व में किया गया? ज्यूसेपे गैरिबाल्डी के, कि ऑटो वान बिस्मार्क के, कि नेपोलियन के, कि विलियम प्रथम। इन चार ऑप्शन में से बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा कि इटली का एकीकरण किसके नेतृत्व में किया गया, ठीक है, किसके रेख देख में किया गया इटली का एकीकरण। तो जल्दी से आप लोग अपना आंसर चूज कर लीजिए और जल्दी से कमेंट के माध्यम से बताइए क्या होगा क्वेश्चन नंबर तीसरे का सही आंसर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ज्यूसेपे गैरिबाल्डी। ज्यूसेपे गैरिबाल्डी इटली का एकीकरण इनके ही नेतृत्व में किया गया, ज्यूसेपे गैरिबाल्डी। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ चलेंगे अगले क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर चौथे की तरफ। क्वेश्चन नंबर चौथा है कि करो या मरो का नारा किसका था। करो या मारो का नारा किसका था बताइए। सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद कि भगत सिंह की महात्मा गांधी। इन चारों ऑप्शन में से बताना है कि करो या मरो का नारा किसका था, ठीक है। तो जल्दी से कमेंट के माध्यम से हमें बताइए कि कौन सा इन चारों ऑप्शन में से सही होगा।
ठीक है, बहुत ही ज़्यादा वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसका आंसर आप लोगों को आना ही चाहिए अगर आप अच्छे से तैयारी कर रहे हो तो। तो करो या मरो का नारा किसका था? तो ऑप्शन डी महात्मा गांधी का। किनका था? महात्मा गांधी का। अगर आपने भी ऑप्शन डी चूज़ किया है, कमेंट किया है, तो बिल्कुल आपका आंसर हंड्रेड परसेंट क्या है, सही है। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर था। आई होप आपको अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। अब क्वेश्चन नंबर फाइव क्या बोल रहा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? 1920, 1927, 1922 कि 1923? बताइए इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? बताइए। Very very most important question है, इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? 1920, 1927, 1922, 1923। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो इसका आंसर जो होगा होगा 1922। क्या होगा? 1922। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का क्या है करेक्ट आंसर। सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया? तो 1922 ईस्वी, ठीक है। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर फाइव अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्लियर हो गया तो हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखने वाले हैं। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और question number six, question number six जो है वह लघु उत्तरीय प्रश्न है। क्या लघु उत्तरीय, जो कि चार नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। कितने नंबर के? चार नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं। अब बहुत ही प्यारा प्रश्न है कि जलियांवाला बाग कांड पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन याद करा दूंगा अच्छे तरीके से कहानी नुमा बताकर कि आपके दिमाग में फिट हो जाए। और क्वेश्चन अगर आपका है कि जलिया बाग कांड पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखे तो आप अच्छे तरीके से लिख पाएँ। रट्टा नहीं मरना है, चीज़ों को समझते चलना है, ठीक है, कि आखिर में जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ क्यों, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे लिखा है, एक एक लाइन पढ़ेंगे या समझते चलेंगे। लिखा है कि रोलेक्ट एक्ट के विरोध में, क्या लिखा है कि रॉलेट एक्ट के विरोध में पंजाब के अमृतसर जिले की जनता अत्यंत आक्रोशित थी। जो रोलेक्ट एक्ट चला उसके विरोध में पंजाब के जो अमृतसर जो पंजाब पड़ता है, पंजाब में अमृतसर जो जिला है ना, वहाँ की जनता अत्यंत आक्रोशित थी। किसके कारण? रोलेक्ट एक्ट जो लागू हुआ था। इस शहर में सैनिक शासन लागू करके नियंत्रण जनरल डायर को आक्रोशित थी। इस शहर में जो सैनिक शासन कर रहे थे उनके नियंत्रण जनरल डायर से क्या थी, आक्रोशित थी, ठीक है। वहाँ पर जो ज-, उस समय के जो जनरल डायर थे तो वहाँ की जनता उन पर नाखुश थी, ठीक है। इस शहर में सैनिक शासन लागू करके नियंत्रण जनरल डायर को दिया गया था। इस शहर में जो सै-, सैनिक शासन था वह लागू करके नियंत्रण जनरल डायर को दिया गया था, जो कि 12 अप्रैल 1919 को नगर में सार्वजनिक सभा पर प्रतिबंध लगा दिया गया।
बारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को नगर में सार्वजनिक सभा पर क्या लगा दिया गया? प्रतिबंध लगा दिया गया, जिसकी पूरी जानकारी जनता को नहीं कराई गई, जिसकी पूरी जानकारी जनता को नहीं बताई गई। और बस उसको बारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को, बारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को नगर में सार्वजनिक सभा पर क्या लगा दिया गया? प्रतिबंध लगा दिया गया, नोटिस जारी नहीं किया गया, आगे से बताया नहीं गया और वो चुपके से वो लोग क्या किया, नोटिस जारी नहीं किया गया, लोगों को बताया नहीं गया, बस वो बारह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को नगर में सार्वजनिक सभा पर क्या उन्होंने लगा दिया, प्रतिबंध लगा दिया। और तेरह अप्रैल को बैसाखी का त्यौहार था। कितने? तेरह अप्रैल को किसका त्यौहार था? वैसाखी का त्यौहार था। और इसी दिन सरकार की नीति का एक विरोध करने के लिए जलियांवाला बाग में एक सार्वजनिक सभा का आयोजन किया गया। क्या बोल रहा है कि तेरह अप्रैल को एक त्यौहार था वैसाखी का, और इसी दिन सरकार की नीति का विरोध करने के लिए जलियांवाला बाग में एक जलियांवाला बाग था, वहाँ पे उस बाग का नाम था जलियांवाला बाग, और वहाँ पे सार्वजनिक सभा का क्या किया गया, आयोजन किया गया। और सभी शांतिपूर्वक चल रही थी। वहाँ पे जो आयोजन चल रहा था बहुत ही शांतिपूर्वक से चल रहा था। तभी जनरल डायर ने, जो उस समय सैनिक का अध्यक्ष था जनरल डायर, उन्होंने क्या किया, उसने दो सौ देसी और पचास गोरे सिपाहियों को साथ लेकर बाग के एकमात्र दरवाजे को रोक लिया और निहत्थी जनता पर गोलियों की बौछार शुरू कर दी। ठीक है, जब वहाँ पे बैठक हो रही थी शांतिपूर्वक, तो वो जो जनरल डायर क्या किया कि दो सौ देसी जनता और पचास गोरों को सिपाहियों को लेकर एक दरवाजे पर क्या किया, रोक लगा दिया। और निहत्थी जनता, जनता तो वहाँ पे आराम से बैठ के अपने जो सुन रहा था, तो वहाँ पे उन लोगों के पास कुछ तो था ही नहीं, लेकिन यहाँ पे क्या किया उन्होंने, वहाँ पे गोलियों का बौछार शुरू कर दिया उन जनता पे। और दस मिनट तक निहत्थी भीड़ पर गोलियों का बौछार होती रही और इस हत्याकांड में हजारों व्यक्ति मारे गए और असंख्य क्या हुए, घायल हुए। तब गोली की बौछार हुई तो जाहिर सी बात है कि कुछ लोग मारे जाएंगे ही, तो बहुत लोग मारे गए और बहुत से असंख्य जनसंख्या में लोग क्या हुए, घायल हुए। तो यह था आप लोगों का जलियांवाला बाग की पूरी कहानी। ठीक है, जलियांवाला बाग की पूरी कहानी यह था। तो कहानी रट्टा नहीं मारना, चीज़ों को समझते चलना है। इसको एक दो बार पढ़ेंगे आपके दिमाग में इमेज बन जाएगा कि क्या कारण था जलियांवाला बाग का। ठीक है, और कहानी जब आपको याद रहेगी तो कभी भी कोई भी आपसे पूछेगा तो आप उसको आसानी से लिख पाओगे एग्जाम में। तो यह प्रश्न बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, प्रश्न नंबर सिक्स बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण, इसको तैयार कर लीजिएगा आप लोग। चलिए प्रश्न नंबर सिक्स क्लियर हो गया ना। अब प्रश्न नंबर सातवां देखिए कितना मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रश्न नंबर सातवां बहुत ही ज़्यादा सिंपल भी है, उसको आप आसानी से समझ पाएंगे और मोस्ट इंपोर्टेंट भी है। जैसे कह रहा है जैव और अजैव संसाधन क्या होते हैं। आप लोग भी जानते हैं कि जैव और अजैव संसाधन क्या होते हैं। अगर नहीं जानते हैं तो इस क्वेश्चन को याद करके ही आप बोर्ड एग्जाम में पहुंचिए। जैव संसाधन क्या है, कह रहा है कि वे संसाधन जिनकी प्राप्ति जीवमंडल से होती है और जिनमें जीवन व्याप्त होता है जैव संसाधन कहलाता है। जैव संसाधन वे संसाधन जिनकी प्राप्ति किससे हुई होती है, जीवमंडल से होती है, और जिनमें जीवन क्या हो, व्याप्त हो, जिसमें जीवन जी सके, जैसे मनुष्य, वनस्पति जगत, प्राणी जगत, पशुधन तथा मत्स्य जीवन आदि। यह सब क्या है, जैव संसाधन है। क्या है, जैव संसाधन, क्योंकि इसमें जान प्राण होता है और इनकी प्राप्ति जीवमंडल से होती है, तो उनको क्या कहते हैं, जैवमंडल कहते हैं।
ठीक है, अब अजैव संसाधन क्या होता है? तो वे सारे संसाधन क्या है, वे सारे संसाधन जो निर्जीव वस्तुओं से बने होते हैं अजैव संसाधन कहते हैं। अजैव संसाधन वे संसाधन जिसमें क्या निर्जीव वस्तुओं से बने होते हैं क्या कहलाते हैं, अजैव संसाधन कहलाते हैं। और जिसमें जीव जान प्राण होता है उसे जैव संसाधन कहते हैं। तो अजैव संसाधन वे संसाधन जिसमें निर्जीव वस्तुओं से बने होते हैं, जैसे चट्टान हुआ और धातुएं हुआ। तो इसी में एक क्वेश्चन आप लोगों को वैकल्पिक में पूछा था यह चीज़ कि इनमें से अजैवीय संसाधन, तो अजैवीय संसाधन क्या होगा, चट्टान है, क्योंकि इसमें निर्जीव वस्तुओं से चट्टान बना है। पशु, पौधा, मछलियाँ, ये सब क्या है, जैव संसाधन है। तो इस प्रकार बहुविकल्पीय प्रश्न भी बनते हैं जो कि आप आसानी से इसी चीज़ से समझ गए होंगे। ठीक है, तो जैव और अजैव संसाधन क्लियर हो गया ना। तो ये प्रश्न नंबर सातवां जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसे आप लोग नोट करके याद कर लीजिएगा। इसके बाद हम बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ और प्रश्न नंबर आठवें की तरफ। और प्रश्न नंबर आठवां है कि भूमंडलीय या वैश्वीकरण से क्या तात्पर्य है। बहुत ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा गया है कि भूमंडलीय या वैश्वीकरण से क्या तात्पर्य है। तो आइए उत्तर के माध्यम से जानते हैं कि भूमंडलीय या वैश्वीकरण क्या है। तो लिखा है यहाँ पे कि एक देश की अर्थव्यवस्था को, एक देश की अर्थव्यवस्था को दूसरे देश की अर्थव्यवस्था से तथा संपूर्ण विश्व के विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्था का एक दूसरे से विभिन्न क्षेत्रों के माध्यम से जुड़ा होना ही भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण कहलाता है। कह रहा है कि कोई एक देश की अर्थव्यवस्था है और कोई एक दूसरा देश है उसकी अर्थव्यवस्था है, और उन दोनों की अर्थव्यवस्था का संपूर्ण विश्व से विभिन्न देशों की अर्थव्यवस्था का एक दूसरे से विभिन्न क्षेत्रों के माध्यम से क्या होना, जुड़ा होना ही भूमंडलीय वैश्वीकरण कहलाता है। मतलब कोई एक देश है, यह देश है, इस देश की अर्थव्यवस्था अलग है, इस देश की अर्थव्यवस्था अलग है, लेकिन इस देश की अर्थव्यवस्था और इस देश की अर्थव्यवस्था का संपूर्ण विभिन्न देशों के अर्थव्यवस्था का एक दूसरे से विभिन्न क्षेत्रों के माध्यम से क्या होना, जुड़ा होना ही भूमंडलीकरण या वैश्वीकरण कहलाता है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल शब्दों में तो यह प्रश्न आपको याद होना चाहिए। तो इस वीडियो में हमने प्रश्न आठ, आठ प्रश्न डिस्कस किया जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और इसे अच्छे तरीके से आप लोगों को याद करके बोर्ड एग्जाम में पहुंचना है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और हमारे साथ जुड़कर अच्छे से तैयारी के लिए। चलिए मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।